हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं आज जो एक नया NFO आया है इसके बारे में, जिस NFO का नाम है navi nifty 500 multi cap 50 अनुपात 25 अनुपात 25 index fund direct growth NFO के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो NFO है इसका लॉन्च डेट क्या है, इन डेट क्या है, ये NFO आपके म्यूचुअल फंड में कब अलॉटमेंट कर दिया जाता है, इसका एक्सपेंस रेशियो क्या है, एग्जिट लोड कितना देना होगा, इसके अंदर आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हैं, ये सारी जानकारी कंप्लीट इसी वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं navi nifty 500 multi cap 50 अनुपात 25 अनुपात 25 index fund direct growth NFO। ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि मल्टी कैप के अंदर आने वाला है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इस NFO का जो लॉन्च डेट है वो है 17 जुलाई 2024 और इन डेट है 30 जुलाई 2024। ये NFO आपके म्यूचुअल फंड में जो अलॉटमेंट किया जाएगा वो किया जाएगा 1 अगस्त 2024 को। और जैसे कि न्यू फंड ऑफर का जो एनएवी रहता है 10 रुपया, वो इसमें भी सेम है। अब हम लोग एक्सपेंस रेशियो की इनकी बात कर लेते हैं। तो एक्सपेंस रेशियो का डाटा अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं थोड़ी देर में आपके साथ जो इनका एक्सपेंस रेशियो है वो शो करूंगा। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं तो एग्जिट लोड नील है, यानी कि किसी भी टाइम आप अपना यहाँ से पैसा निकाल सकते हैं बिना कोई चार्जेस के। और स्टम्प ड्यूटी की अगर बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है 0.005%। अब हम लोग जो यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो की इनकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। इस NFO के अंदर जो सबसे तगड़ा देखने को मिलेगा कि इस NFO के अंदर आप स्मॉल कैप, मिड कैप और लार्ज कैप के अंदर अपना पैसा एक ही म्यूचुअल फंड के अंदर NFO के अंदर इन्वेस्ट कर पाएंगे। सेपरेट जो अलग-अलग करना पड़ता था, अगर आप तीनों का कॉम्बिनेशन चाहते हैं तो फिर आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इनका जो एक्सपेंस रेशियो आपको देखने को मिल सकता है, ऑफिशियल जो Navi mutual fund की तरफ से कहा गया वो है 0.26% का। और यहाँ पे जो 50 अनुपात 25 अनुपात जो पच्चीस है, यानी कि आपको लार्ज कैप के अंदर 50% का देखने को मिलेगा, मिड कैप के अंदर 25% और स्मॉल कैप के अंदर 25% का शेयर आपको देखने को मिल सकता है। अब हम लोग इसकी टैक्स इम्प्लानेशन की बात करते हैं। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर 15% का आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर आपका 1 लाख प्लस का रिटर्न बनता है तो फिर आपको 10% का यहाँ पे आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की बात करते हैं, अगर आप इस म्यूचुअल फंड में NFO के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो लमसम के थ्रू आप 10 रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं और अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो भी आप 10 रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी fund house and investment objects को। तो Navi mutual fund total asset में इंडिया पे 36 नंबर पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 6319 करोड़ का।
बात करते हैं navi nifty 500 multi cap 50 अनुपात 25 अनुपात 25 index fund direct growth NFO. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है Navi mutual fund की तरफ से। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तिरसठ सौ उन्नीस करोड़ का और लेटेस्ट भी है दस रुपया। बात करते हैं navi nifty 500 multi cap 50 अनुपात 25 अनुपात 25 index fund direct growth NFO. ये एक काफी हाई रिस्क एनएफओ रहने वाला है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट दस रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी दस रुपया का सेट किया गया है। इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करते हैं तो इसका फंड बेंचमार्क है निफ्टी 500 मल्टी कैप 50 अनुपात 25 अनुपात 25 index fund. तो बेसिकली अगर आप तीन तरीके का म्यूचुअल फंड का कॉम्बिनेशन एक में देखना चाहते हैं, लार्ज, मिड कैप और स्मॉल कैप का, तो आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट का अमाउंट भी काफी कम है। आप चाहे तो प्रत्येक दिन के एसआईपी के हिसाब से दस रुपया करके लगा सकते हैं। नाभी का जो मेन एप्लीकेशन है उसके अंदर यदि आप दस रुपया पर डे भी सेटिंग कर सकते हैं और ग्रो पे करेंगे तो भी आप दस रुपया पर डे तो एसआईपी नहीं कर सकते हैं, लेकिन मंथली के बेसिस पर आपको करना होगा। लेकिन इसका जो पर्सनल एप्लीकेशन है नाभी एप्लीकेशन, उसके अंदर आप डेली दस रुपया का डेली एसआईपी कटा सकते हैं जो कि ऑटोमेटिक कट जाता है और कभी अकाउंट में पैसा नहीं रहता है तो बाउंस चार्ज भी नहीं लगता है। तो आप दोनों तरीके से अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, या तो अपना जो पर्सनल आपके पास एप्लीकेशन हो उसके द्वारा भी, नहीं तो नाभी का अलग एप्लीकेशन है उसके द्वारा भी आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।